Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे narco test के बारे में। दिल्ली पुलिस को हाल ही में श्रद्धा वॉकर की हत्या के आरोपी आफ्ताब पूनावाला की पॉलीग्राफी टेस्ट और narco test की अनुमति हाईकोर्ट से मिल चुकी है। इसी वजह से यह विषय चर्चा में बना हुआ है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि narco test kya hota hai. शातिर क्रिमिनल बचने के लिए अक्सर झूठी कहानियां बनाते हैं, पुलिस को गुमराह करते हैं। इससे सच उगलवाने के लिए narco test किया जाता है। narco test में साइको एस्टिव दवा दी जाती है, जिसे ट्रुथ ड्रग भी कहते हैं, जैसे कि sodium pentothal, स्कोपोलामाइन और सोडियम एमाइटल। sodium pentothal कम समय में तेजी से काम करने वाला एनेस्थेटिक ड्रग है। इसका इस्तेमाल सर्जरी के दौरान बेहोश करने में सबसे ज़्यादा होता है। केमिकल जैसे ही नसों में उतरता है, शख्स बेहोशी में चला जाता है। बेहोशी से जागने के बाद भी आरोपी आधी बेहोशी में रहता है। इस हालत में वो जानबूझकर कहानी नहीं कर सकता, इसलिए सच बोलता है, क्योंकि माना जाता है कि यह दवा व्यक्ति के झूठ बोलने के इरादे को कमज़ोर करती है। इसलिए sodium pentothal या सोडियम थियोपेंटल को कभी-कभी ट्रुथ सीरम भी कहा जाता है और इसी रूप में संदर्भित भी किया जाता है। और कहा जाता है कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान खुफिया कर्मियों द्वारा इसका उपयोग बड़े पैमाने पर किया जाता था। अब हम बात करेंगे polygraph test के बारे में। polygraph test narco test से अलग होता है। इसमें आरोपी को बेहोशी का इंजेक्शन नहीं दिया जाता, बल्कि कार्डियो कफ जैसी मशीनें लगाई जाती हैं। इसके जरिए Blood pressure, नब्ज, सांस, पसीना, ब्लड फ्लो को मापा जाता है। इसके बाद आरोपी से सवाल पूछे जाते हैं। झूठ बोलने पर वो घबरा जाता है, जिसे मशीनें पकड़ लेती हैं। एक polygraph test एक धारणा पर आधारित है कि किसी व्यक्ति के झूठ बोलने पर शुरू होने वाली शारीरिक प्रतिक्रियाएं व्यक्ति के सामान्य शारीरिक प्रतिक्रियाओं से भिन्न होती हैं। इस तरह का टेस्ट पहली बार 19वीं सदी में इटली के अपराध विज्ञानी सेसारे लोम्ब्रोसो ने किया था। बाद में 1914 में अमेरिकी मनोवैज्ञानिक विलियम मैरस्ट्रॉन और 1921 में कैलिफोर्निया के पुलिस अधिकारी जॉन लॉसन्स ने भी ऐसे उपकरण बनाए। भारत के कोर्ट में narco test की लीगल वैलिडिटी क्यों नहीं है?
नेशनल लाइब्रेरी ऑफ मेडिसिन के अनुसार दवा के इस्तेमाल के बाद इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि कोई अपराधी सिर्फ सच ही बोले। एनेस्थीसिया की स्थिति में कोई शख्स अपनी इच्छा से स्टेटमेंट नहीं देता है और इस समय वह अपनी होशो हवास में भी नहीं होता है, इसलिए कोर्ट में कानूनी तौर पर साक्ष्य के लिए narco test रिपोर्ट को स्वीकार नहीं किया जाता है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक फैसले में कहा है कि narco test रिपोर्ट की मदद से बाद में खोजी गई किसी भी जानकारी को सबूत के तौर पर कोर्ट में पेश किए जाने की अनुमति होगी। इससे संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैसला है जो कि सुप्रीम कोर्ट का है, सेल्वी बनाम कर्नाटक राज्यवाद, जो कि दस दो हज़ार दस से संबंधित है। सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच ने फैसला सुनाया कि बिना आरोपी की सहमति के कोई भी लाई डिटेक्टिव परीक्षण नहीं किया जाना चाहिए। वॉलेंटियर के पास एक वकील तक पहुंच होनी चाहिए और पुलिस और वकील द्वारा उसे बताए गए परीक्षण के शारीरिक, भावनात्मक और कानूनी निहितार्थ होने चाहिए। ये भी कहा गया है कि 2000 में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग द्वारा प्रकाशित अभियुक्त पर पॉलीग्राफी टेस्ट के क्रियान्वयन के लिए दिशा निर्देश का कड़ाई से पालन किया जाना चाहिए। न्यायिक मजिस्ट्रेट के समक्ष संबंधित व्यक्ति की सहमति दर्ज की जानी चाहिए। परीक्षणों के परिणामों को स्वीकारोक्ति नहीं माना जा सकता, लेकिन स्वेच्छा से लिए गए परीक्षण की सहायता से बाद में खोजी गई किसी भी जानकारी या सामग्री को साक्ष्य के रूप में स्वीकार किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के अनुच्छेद 20(3 या आत्म अपराध के खिलाफ अधिकार का हवाला दिया, जिसमें कहा गया है कि किसी भी आरोपी को खुद के खिलाफ गवाह बनने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। अब हम बात करेंगे narco test से संबंधित कुछ उदाहरणों के बारे में। आरुषि मर्डर केस में 15 मई 2008 की रात नोएडा के सेक्टर 25 में 14 साल की लड़की आरुषि की रहस्यमयी मौत हो गई थी। फिर जनवरी 2010 में पुलिस को नौकर हेमराज के दोस्त कृष्णा के narco test की परमिशन मिली थी। सीबीआई ने जुलाई 2019 में उत्तर प्रदेश में उन्नाव रेप पीड़िता को ले जा रहे वाहन को टक्कर मारने वाले ट्रक के ड्राइवर और हेल्पर के लिए इस टेस्ट से गुजारने की मांग की थी। अगस्त 2019 में सीबीआई पंजाब नेशनल बैंक के एक पूर्व कर्मचारी पर पॉलीग्राफी और नार्को एनालिसिस परीक्षण करना चाहती थी, जो फरार ज्वेलर नीरव मोदी और मेहुल चौकसी से जुड़े कथित 7000 करोड़ रुपए के धोखाधड़ी में हिरासत में थे। प्रबंधक गोकुलनाथ शेट्टी ने सहमति से इनकार कर दिया था। इसी तरीके से मई 2017 में इंद्राणी मुखर्जी, जो 2012 में अपनी बेटी शीना बोहरा की कथित रूप से हत्या के आरोप में मुकदमे का सामना कर रही थी, ने lie detector test कराने की पेशकश की थी।
सीबीआई ने यह कहते हुए इनकार कर दिया कि उसके पास उनके खिलाफ पहले से ही पर्याप्त सबूत है। यहाँ पे एक महत्वपूर्ण प्रश्न उठता है कि क्या narco test से जान भी जा सकती है? narco test में जो ड्रग्स दिया जाता है वो बहुत ही खतरनाक होता है। ज़रा सी चूक से मौत भी हो सकती है या आरोपी कोमा में जा सकता है। यही वजह है कि narco test से पहले आरोपी की मेडिकल जांच की जाती है, जिससे बड़ी बीमारी का पता चल सके। अगर आरोपी को मनोवैज्ञानिक, ऑर्गन से जुड़ी या कैंसर जैसी कोई बड़ी बीमारी है तो उसका narco test नहीं किया जाता। narco test अस्पताल में इसलिए करवाया जाता है क्योंकि कुछ गड़बड़ होने पर इमरजेंसी की स्थिति में तत्काल इलाज किया जा सके। व्यक्ति की सेहत, उम्र और जेंडर के हिसाब से narco test की दवाइयाँ दी जाती हैं। पूछताछ के वक्त वहां आरोपी के जवाब का एनालिसिस करने के लिए फॉरेंसिक एक्सपर्ट, मनोवैज्ञानिक, ऑडियो वीडियोग्राफर और सहायक नर्सिंग स्टाफ के अलावा सीनियर पुलिस अफसर भी मौजूद रहते हैं। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.